जब एक ही व्यक्ति सिस्टम बन जाता है तो उस सिस्टम में क्रूरता आ जाती है इस कोरोना महमारी के दोर में हमारा देश उसी क्रूरता से जूज रहा है सिस्टम की इस क्रूरता को न ओक्सिजन की कमी से दम तोड़ते मरीजों की परवा है और नहीं ICU बेड, वेंटिलेटर, रेमडे सिविल की तलाश में भटकते परिजनों की चिंता क्रूरता सिर्फ अपने मन की बात करती है उसे औरों के विचार या अभिव्यक्ति सुनना पसंद नहीं होता और सलहा लेना तो बहुत दूर की बात है, लिहाजा क्रूरता को मोतों से, लाशों से, चल्ती चिताओं से कोई फर्फ नहीं परता क्रूरता अपने एहक्तार में इतनी अंधी हो जाती है कि वो मोतों को एक आखणा भी नहीं रहने देती क्रूरता को हमेशा आखणों से, सच से, बुलंद आवाजों से डर लगता है आज हिंदुस्तान में क्रूरता का राज है और उसके लिए हिंदुस्तानियों की जिंदगी इतनी सस्ती हो गई है कि कोरोना से हो रही मोतों को आखणों से भी गायब कर दिया जा रहा है ये दरसल खत्रे के वक्त गर्दन जमीन में घुसा लेने वाले शतुर मुर्ग जैसा रवया है। खत्रा बढ़ता जाता है और फिर सिस्टम की करूरता मोतों को छिपाने, सच को दबाने और संयम, धहर्य, पोजिटिविटी जैसे टूल किट के जरिये देश वासियों के साथ धोके का सफर जारी रखती है। हमें उमीद है कि भाजपाई सल्तनत ऐसे हत्कंडों के बजाए संकट की गंबिर्ता को समझ कर अपनी नाकामी को स्विकारते हुए सही फैसले लेने का साहस दिखाईगी। जैहिन